एक तरफ दिल्ली वासी रोजाना कई समस्याओं का सामना करते हैं चाहे ट्रेफिक जाम हो प्रदूशन की गंभीर समस्या हो जिसके चलते लोग दिल्ली छोड़ने का मन बना रहे हैं लेकिन वहीं दूसरे तरफ एक चौकाने वाली रिपोर्ट सामने आ रही हैं जिसमें कहा जा रहा है कि बाकी देशों की राजधानियों से दिल्ली आर्थिक रूप से ज्याता बहतर है अकसर लोग अपने लाइफस्ट्राइल कारोबार नौकरी को लेकर दूसरे देशों में बसना चाहते हैं जुसमें अमारिका लोगों के पहली पसंद के रूप में सामने आता है अमारिका में कारोबार शुरू करने के लिए करोडो रूपय निवेश करने वाले भारतियों की संख्या तो तेजी से बढ़ रही है ऐसे विश्व के कई और देश हैं जहां बसने का खुआफ अकसर लोग देखते हैं और कुछ पस भी जाते हैं लेकिन शुरुआती कुछ म अमारिका का सेन फ्रांसिसको सबसे महगा शहर और नियू यॉक तूसरे नंबर पर है जबके 85 शहरों के लिस्ट में भारत की राज्थानी दिल्ली सबसे सस्ती है सेन फ्रांसिसको में रहने के लिए आपको महिने में 13,531 जॉलर खर्च करने होंगे नियू यॉक में एक महिने में रहने का खर्च 12,041 जॉलर का है वहीं दिल्ली में एक महिने में सिर्फ 1,735 जॉलर ही खर्च करने होंगे और अगर आप पूरे परिवार के साथ अमारिका कि सेन फ्रांसिस्कों में रिलोकेट होते हैं तो आपको हर महीने 24,000 डॉलर से ज्यादा का खर्च करना होगा जबकि दिल्ली में ये सिर्फ 4,232 डॉलर ही है और अगर तुर्की के इस्तामबूल की बात करें तो वो पूरी फैमिली में शिफ्ट होने के लिए दिल्ली से थुड़ा बहतर है वहार रहने के लिए आपको 4,045 डॉलर हर महीने खर्च करने होंगे अगर हम बाकी खर्चों की बात करें तो उस चड़ी के मताबिक ट्रांस्पोर्ट की मामले में लंदन सबसे महगा है और जबकि सस्ते शहरों की बात करें तो ट्रांस्पोर्ट के मामले में जकार्ता और इंडोनेशा सस्ता है फोन बिल की बात करे तो भारत की दिल्ली सबसे सस्ती है वही पर्मानन रेजिजन्स की राय की बात करे तो यहां भे दिल्ली सबसे सस्ती है इंटरनेट कनेक्शन में भी दिल्ली सबसे सस्ती है यानि ट्रांसपोर्ट और खाने पीने की चीजों को छोड़ दे तो भारत की राष्टान दिल्ली सबसे कम खर्चिला शहर है जबकि अमेरिका में बसना आपकी जेब ठीडी कर सकता है डिबिलाइफ के रिपोर्ट